Dr. Strange in the Multiverse of Madness Mid-Credit Scene और Ending के डिटेल में जाने से पहले फटाफट इस मुईज का Recap कर लेते हैं Huge Spoilers Ahead Opening Scene में हमने देखा कि Defender Strange और America Chavez The Book of Vishanti की तलाश में Gap Junction या Space Between the Universes में पहुँच गया इनके पीचे पीचे एक Witchcraft Demon भी Gap Junction में चला आया ये Demon America Chavez से उसकी Multiverse में ट्रैवल करने वाली Power चीनना चाता था Defender Strange समझ गया कि समय रहते हो इस Demon को नहीं रोक सकते तो Chavez के Power उस Demon को देने के बज़ाए Defender Strange खुद America Chavez के Power खीचने लग गया ऐसा करने से America Chavez मारी जाएगी बड़ एक बच्ची के जान बचाने के चक्कर में इतने खतरनाक पावर्स को Demon के हवाले करने का रिस्क Defender Strange को नहीं लेना था बड़ तब ही उस Demon ने Defender Strange को ही मार दिया और Chavez से उसके Power चीनने लगा अमेरिका के पास Multiverse में ट्रैवल करने वाले Power तो थे बड़ उन्फॉचनेटली वो उन्हें कंट्रोल नहीं कर सकती थी लेकन अमनी जान खतर में पढ़ते ही शैवेस के Powers Trigger हो गए और वो Defender Strange की बड़ी के साथ Earth 616 की रियालिटी में टेलिपोर्ट हो गई जहां Dr. Strange क्रिस्टीन पार्मो की शादी अटेंड कर रहा था शैवेस की पीछे आये Octopus Demon ने Strange और सोर्सरोर सुप्रीन वांग का ध्यान उसकी ओर खीचा डीमन से जान बचते ही शैवेस ने Strange और वांग को बताया तो MCU के साब से हम सपनों में अपने Alternate Universe वाले वर्जन की लाइवस को देखते हैं डॉक्टर स्टेंज समझ गया कि वो डीमन्स पक्का किसी डार्क विच्ट ने भेजे होंगे फिर Defender Strange की बॉड़ी को दफना कर डॉक्टर स्टेंज वांडा से मदद मागने चला गया पहले तो वांडा ऐसे एक्टिंग कर रही थी जैसे कि उसे कुछ पता ही निये के स्टेंज क्या बात कर रहा है बट जल्द ही स्टेंज समझ गया कि उन Multiverse डीमन्स को वांडा नहीं अमेरिका शावेस की पीछे बेजा था स्कान लेडविज बनने के बाद सही डार्क होल ने वांडा को पूरी तरह से करप्ट कर दिया था डार्क होल से वांडा को पता चला कि Multiverse की Alternate Realities में उसके बच्चे यानि बिली और टॉमी जिन्दा है इसलिए वांडा शावेस से उसके पावर्स चीन कर अपने बच्चों से मिलने जाना चाहती थी उसे इस बात से कोई मतलब नहीं कि बात में उस Alternate Reality वाली वांडा का क्या होगा या फिर इस प्रोसेस में एक मासूम बच्ची की जान जा रही है उसे अमेरिका शावेस से हलप नहीं बलके उसके पावर्स चाहिए थे ताकि फ्यूचर में अगर बिली और टॉमी को कोई बीमारी या प्रॉबलम आए तो वांडा खुद मल्टी वर्स में ट्रैवल करके उसका सलूशन धून सके इसे समझाने की बहुत कोशिश की कि उसके वेस्ट व्यूव वाले बच्चे असली नहीं थे बट कोई फाइदा नहीं वांडा ने स्ट्रेंज को वार्निंग दी कि अगर इन्हों ने अमेरिका शावेस को उसके हवाले नहीं किया तो वो Scarlet Witch बनकर खुद कमरताज से उसे उठा लेगी Strange के मना करने के बाद Scarlet Witch ने कमा चाज पर हमला कर दिया और वहां के धे सारे सोर्सरोस को बहराई में से मार कर Wonk को बंदी बना लिया मुसीबत बढ़ते ही शैविस के पावर्स फिर से एक्टिवेट हो गए अब वो पोर्टल ओपन करके Strange के साथ Earth 838 में टेलिपोर्ट हो गई यहां के रियलिटी में सब कुछ उल्टा-पुल्टा था Alternate Strange ने Thanos को हराने की खातिर अपनी जान दे दी Modo और Strange भाई-भाई है RCB3 आई-बेल्ट रॉफिस जीचुकी है Red Signal पर चलना है और Green Signal पर रुखना है सब उल्टा दूसरी उनिवर्सल इस Strange को अपनी उनिवर्स में देखकर Modo ने उसे और Shavis को कैद कर लिया ताकि यहां की Multiverse Expert Scientist यानि Christine Palmer इनकी जाँच कर सके इन special हतकड़ियों की वज़ासे Strange उसके पावर्स यूज नहीं कर सकता जाँच पूरी होने के बाद Modo Strange को Illuminati से मिलाने ले गया इस उनिवर्स की Hero Gang जिन्होंने Thanos को हराया था जिसमें शामिल है Captain Peggy Carter Black Bolt Captain Maria Rambo as Captain Marvel Reed Richards और Professor Charles Xavier यास इस रेलिटी में Fantastic Force X-Men, Inhumans और Avengers साथ मिलकर काम करते हैं लेकिन हम भी पता नहीं कि इस उनिवर्स में X-Men और Avengers जैसे Official टाइटल यूज भी होते हैं के नहीं जब ये सब चला था तब Earth 616 की Vanda Dark Hold में लिखा Dream Walk मंतर पड़ रही थी Dream Walk के जरीए ये अपने Multiverse में मौजूद किसी भी Alternate Virgin की बोड़ी पर कंट्रोल कर सकती है Vanda का Dream Walk मंतर पूरा होने के पहले कमटाज की एक सोर्सरर ने Dark Hold को तबा करके अपनी कुर्बानी दे दी Dark Hold के तबा होते ही Vanda Wong से Information उगलवाने बचे कुछे सोर्सरर उसको टॉर्चर करने लगी ये देखकर Wong ने Vanda को बताया के Dark Hold तो बस एक कॉपी है कथाउन ने ये सारे मंतर माउंट वंड़गोर पर बने किले की दिवारों पर लिखे दे बस फिर क्या था Vanda मंतर पूरा करने Wong को उठा कर वंड़गो कासल चली गए उधर Earth 838 में Strange Illuminati को समझाने की कोशिश कर रहा था कि इनके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा Vanda किसी भी वक्त Dream Walk करते वे यहां आती होगी फिलहाल ये Scarlet विच इतनी Powerful बन गई है कि उसके No More Cross Overs बोलते हैं इधर बैटे सारे लोग धूल बन जाएंगे बट इलिमिनाटी को Scarlet विच से ज़्यादा Doctor Strange की पड़ी थी इनकी उनिवर्स के Doctor Strange को Dark Hole ने करप्ट कर दिया था Thanos को हराने के चक्कर में Alternate Strange किसी को बिना बताए Dream Walk वगरा कर रहा था Alternate Strange के इसी मनमानी ने इनकी उनिवर्स में Almost Incursion पैदा कर दिया था इनकर्जर यानि दो रियालिटीज का आपस में टकराना जिसकी वज़ा से Universes की बैंड बच जाती थी Thanos को हराने के बाद इनकर्जर को होने से रोकने Illuminati ने Alternate Strange को मार दिया था और बाद में ये जूटी खबर फैला दी कि Strange तो Thanos को हराते वक्त मारा गया Illuminati को पूरा यकीन है कि Multiverse की हर दॉक्टर स्ट्रेंज का सेम इचिट्यूड होगा स्ट्रेंज हमेशा दिस इस दो ओनली वे के चक्कर में कोई न कोई बड़ा कांट करी देगा इसलिए वो यहां वान्डा से ज़्यादा दॉक्टर स्ट्रेंज को खतरा मान रहा थे वान्डा ने ड्रीमवाक मंतर की जरिये अर्थ 838 की अल्टरनेट वान्डा की बॉड़ी पर कबजा कर लिया जो यहां अपने बच्चों के साथ खुशाल जिंदगी बिता रही थे इससे पहले के इल्युमिनाटी स्ट्रेंज के अगेंस कोई फैसला सुनाए वहां पर ड्रीमवाक करते वे वान्डा आ गई इल्युमिनाटी पहले तो वान्डा के सामने बहुत हीरो बन रहा थे बढ़िल वान्डा ने बढ़ी आसानी से एक एक करके सब को मार दिया मॉडो स्ट्रेंज के साथ ता इसलिए बच गया इनका हार्क तो शुरू होते ही कतम हो गया भई स्ट्रेंज मॉडो को चकमा देकर उसकी कैट से भाग निकला इल्युमिनाटी को धूल चटा कर वान्डा शैवेस को लेनी चली गई प्रोफेसर एक्स ने मरने से बिले स्ट्रेंज को बताया था कि उन्होंने बुक अफ विशान्ती की लोकेशन धून ली बुक अफ विशान्ती यानि डार्क होल की अपोजट इस बुक के जरीए वो स्कारलेट विच को रोक सकते थे लगिली इलुमिनाइटी के बेस में गैब जंक्चन को जाने वाला सीक्रेट पोर्टल चुपा था जिसे बस डॉक्टर स्टीज खोल सकता है क्रिस्टीन पार्मर ने नोटिस किया कि इस पोर्टल के लॉक पर घड़ी का शेप बना था वही वाँच जो क्रिस्टीन पार्मर ने स्ट्रेंज को गिफ की थी जे अलसी मास्टर अल्टर थिन पर्पेट्चुल केलेंडर इन तीनों ने पोर्टल के जरीए गैब जंक्चन में जाकर बुक अफ विशान्टी ले ली बड़ तब ही वहाँ पर वांडा आ गई के पावर्स खीचने का काम शुरू कर दिया जो के सर्प्राइजिंगली काफी स्लो प्रोसेस था बाइदेवे ये वंडेगूल कासल कबर नहीं बलके स्कारलेट विच का तक्त है के तो उनने अल्रेडी प्रेडिक कर लिया था कि स्कारलेट विच जैसी कोई एंटिटी एक दिन मल्टी वर्स पर राज करेगी इस इनकरजन वाली रियलेटी के सिनिस्टर स्टेंज को भी डार्क होल्ड ने पूरी तरह से करप्ट कर दिया था ये तीसरी आँक यहां इसी करप्शन के निशानी है सिनिस्टर स्टेंज ने इसे चेतावने दी कि डार्क होल्ड हमेशा उसकी रीडर पर डार्क इफेक्ट दालती है बट स्टेंज के पास शावेस और वॉंग को बचाने का बस यही एक रास्ता था फिर स्टेंज और सिनिस्टर स्टेंज के बीच डार्क होल्ड को लेकर म्यूजिक फाइट हुई जिसमें अर्थ 616 का स्टेंज जीत गया क्रिस्टीन पामर के मना करने के बावजूद भी स्टेंज डार्क होल्ड में लिखा ड्रीम वाकिंग मंतर पढ़ने लगा याद है ना अर्थ 616 पर डिफेंडर स्टेंज की बॉड़ी दफन थी स्टेंज ड्रीम वाकिंग के जरीए उसी बॉड़ी को कंट्रोल करना चाता था बड ऐसा करने से सोल्स अफ डैम उसके पीछे पर जाएंगे स्टेंज ने सक्सेफुली डिफेंडर स्टेंज की बॉड़ी पर कबजा कर लिया और किस्टीन पामर से मोटिवेशन मिलते ही इसने सोल्स अफ डैम को भी कंट्रोल कर लिया फिर जॉंबी डिफेंडर स्ट्रेंज सोल्स अव डैम को क्लोक अव लिविटेशन बना कर वांडा से लडने चला गया निहायती बैड़ाइस सीन वांग वांडा को हराने की नाकाम कोशिश में पहाड़ी के किनारे बेहोश पड़ा था हो जाते ही ये भी लड़ाई में शामिल हो गया स्ट्रेंज और वॉंग समझ गये कि वांडा को हराना इनकी बस के बात नहीं वांडा को मल्टी वर्स पर कबजा करने से रोकने का बस एक ही तरीका था वानदा से पहले स्ट्रेंज को शैवेस के पावर्स छीनने होंगे इस बर शैवेस भी सेक्रिफाइस के लिए पूरी तरह से तयार थी बट अर्थ 616 का स्ट्रेंज बाकी स्ट्रेंज से काफी अलग है यह जानता है कि शावेज शुरू से ही अपने पावर्स की वज़ा से परेशानी में थी इसने बचपन में एक्सिडेंटली पोर्टल ओपन करके अपनी दोनों मम्यों को किसी दूसरी डिमेंशन में ढखेल दिया था शावेज को सेक्रिफाइस की नहीं बलकि प्यार भरोसे और थोड़े मोटिवेशन की जरूरत थी स्ट्रेज की बाते सुनते ही अमेरिका शावेज ने उसके पावर्स पर कंट्रोल करना सीख लिया लेकिन वांडा को हराने पावर्स की नहीं दिमाग की जरूरत थी शावेज ने खुद को वांडा के आगे सरेंडर कर दिया और जब वांडा उसे मार रही थी तब ये दोनों को टेलिपोर्ट करके अर्थ 838 रियालिटी वाले बिली और टॉमी के सामने ले गई ताकि इसके बच्चे वांडा के स्कारलेट विच रूप को देख सके बिली और टॉमी को अपने से डरता देख वांडा फाइनली समझ गई कि वो जो कर रही थी वो एकदम गलत है अल्दिरेंट वांडा ने इससे वादा किया कि वो ज्यादा चिंता ना करे हर एक रियलिडी में बिली और टॉमी खुशाल जिंदेगी बिता रहे हैं अपनी कलती का ऐसास होते ही वांडा ने मल्टी वर्स के सारे डार्क होल्ड बुक्स को तबाह कर दिया और वंडगूर कासल को गिरा कर खुद को सेक्रिफाइस कर दिया वैल देख के तो ऐसा ही लग रहा था बड़ सुना है कि अलिजबेद ओल्सन ने मालवले के साथ कोई नया लॉंग एग्रिमेंट साइन किया है तो भाई इस मल्टी वर्स वाले MCU में कुछ भी हो सकता है अमेरिका शावेज ने स्ट्रेंजर क्रिस्टीन पार्मर को इनकरजन वाली रियालेटी से निकाल कर उनके अपने अपने अर्थ पर पहुंचा दिया जाने से बले स्ट्रेंज ने क्रिस्टीन को बताया कि वो हर युनिवर्स में क्रिस्टीन से उतना ही प्यार करेगा अर्थ 616 वाली क्रिस्टीन तो निकल गई और अगर 838 वाली के साथ कुछ किया तो इनकरजन हो जाएगा काफी स्ट्रेंज सिचुएशन में अटक गया भाई एंड सीन में हमने देखा कि अमेरिका शावेस कमर टाज में सोर्सरर बनने की ट्रेनिंग ले रही थे और डॉक्टर स्टेंज के सर पर तीसरी आँख उबर आई में भी डार्क होल यूज करने के साइड इफेक्ट्स फिर मिड क्रेट सीन में क्लिया ने डॉक्टर स्टेंज को बताया कि उसके मल्टिवर्स ट्रेवल वाले कारणामे की वज़ा से नया इंकरजन इवेंट ट्रिगर हो गया इतना बोलकर क्लिया तीन आख वाले स्टेंज को अपने साथ डार्क डेमेंशन में ले गई बहुत लोगों को लग रहा होगा कि अल्टरनल रियलेटी वाले वो सिनिस्टर स्टेंज की तरह ये थर्ड आय डॉक्टर स्टेंज को भी इविल बना देगी बट ऐसा नहीं है कॉमिक्स में ये थर्ड आय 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 अफ अगमोटो को रिप्रिजन करती है इस तीसरी आख की मिलते ही समय ले डॉक्टर स्टेंज के सारे पावर्स अनलॉक हो गया है वान्डा ने सारे उनिवर्सेस से डार्क होल को तबाह कर दिया तो आई थिंग इसका डार्क मैजिक से कनेक्शन भी तूट गया होगा डार्क मैजिक से याद आया Dark Dimension क्लिया Dark Dimension की Sorcerer Supreme है जो कॉमिक्स में आगे चल कि Dr. Strange का लव इंट्रेस भी बनी थी बड़ आइ थिंग MCU क्लिया की Origin Story थोड़ी चेंज कर देंगे क्योंकि कॉमिक्स में दोर्मामू इसका मामू था यानि क्लिया दोर्मामू की भांजी तो जैसे के हमने Mid Credit Scene में देखा Sorcerer Supreme होने के साथ-साथ क्लिया के पास Fabric of Reality को काट कर दूसरे Dimension में Travel करने की भी Ability है क्लिया के Introduction से ये बात तो Almost Confirm हो गई कि MCU के Future Storyline में Incursion बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा काफी लोगों का मानना है कि MCU शायद 2015 वाली Secret War स्टोरी लाइन को फॉलो करेगा जिसमें Incursion Events के बाद धेर सारी Realities आपस में टकरा कर Merge हो गई थी फिर Dr. Doom ने सब Realities को साथ मिला कर Battle World Reality बनाई थी Long story short Secret Wars के एंड में बचे कुछे Super Heroes ने एक नए Marvel Universe की बुनियाद डाली थी इस मुई में Illuminati को दिखाना शायद इसी बात का हिंट हो कि Marvel ऐसा ही कुछ करके MCU में X-Men और Fantastic Four जैसे Super Heroes को इंटर्ड्यूस को इंटर्ड्यूस करेगा बट I think MCU वाले Secret Wars में Dr. Doom की जगा Kang the Conqueror में विलन होगा पहले Loki में He Who Remains और अब इस मुई में क्लिया एक और बात Young Avengers भी MCU के Phase 4 और Future Projects में बड़ा रोल प्ले करेंगे Marvel ने चुपके से Already धेर सारी Young Avengers इंटर्ड्यूस कर दिये Kate Bishop, Miss Marvel, Billy and Tommy Elijah Bradley और शायद Franklin Richards Reed Richards के धागे खोलने से पहले Wanda ने इससे बीवी और बच्चों के बारे में पुछा था कि don't worry, Reed के बनने के बाद उसकी बीवी बच्चों का ध्यान रख लेगी तो basically Multiverse of Madness Standalone movie कम और Future Projects के बीच का Bridge ज्यादा थी इसलिए इस पूरी movie में कोई एक main character नहीं था I mean movie के नाम में तो Dr. Strange है बट अमेरिका शाहिवस की बिना Strange किसी काम का नहीं लग रहा था यसलिए movie को लेकर fans के mixed reactions आ रहे हैं भाई आगे भी ऐसे expectations रखना सिर्फ अभी अच्छे movies बना कर पैसा नहीं कमाना लंबा planning दिखा कर इने investors को भी खुश रखना है और जहां तक बात रहे हैं इस वीडियो की अगर आपको वीडियो अच्छा लगा थो प्लीज लागा थो प्लीज लाइक चेन शब्सक्राइब पूर मोर वीडियो लाइक देस मैं ऐसे और भी वीडियो बनाया जिनके लिंक्स आपको description box में मिल जाएंगे thank you very much for watching and I'm hoping to see you in my next one